हेलो दोस्तों मैं हूँ अमर्दीप सिंग आप सभी का स्वागत करता अपने यूटूब चैनल cgpsc knowledge में दोस्तों जैसे हमारा weekly test का सीरीच चल रहा था आज उसी में जो है चौथा पेपर है हमारा weekly test का तो आज के पेपर में मैंने जो है 30 question लिये हैं जिसमें लगभग 20 से 21 question जो है वो 36 गड़क है जो हमारा week में जितना भी पार्ट कवर वो उसके उपर है बाकी पार्ट जो है current के question है जिसमें cg और international या national level के भी current उसमें सामिल है तो उमीद करता हूँ कि आपसे जादा ज्यादा question यहाँ पर बनेगा जितने question आपसे कितने marks आ रहें कितने सहीं हुए यह सब जो है आप अप comment में जरूर बताइएगा और कुछ पिछले वीडियो में जो भी doubt आए है वो ऐसे वाले question भी मैंने इस वीडियो में सामिल के है ताकि उस doubt नहार आए ठीक है चलिए चालू करते ह question देखते है रैपुर के मोती बाग का पुराना नम क्या है? यानी जो रैपुर में भी मोती बाग है उसका पुराना नम क्या है? इसका नाम है जो रैपुर के मोती का पुराना नाम है विक्टोरिया गाडन या विक्टोरिया बाग तो पहले का एंसर है E अगला देखते हैं माखनला चतुरवेदी ने पुस्पकिया भिलासा की इस जेल में रहते हुए लिखी थी तो माखनला चतुरवेदी जब अपना असेव गांदोलें के समय भासन दे रहे थे तब उनको गिरफतार कर लिया गया था उनको ओजस्वी भासन के कांड बिलासपूर में ते रहे थे वो भासन तो यह उनको जेल भी जो है बिलासपूर जेली हुई थी तो वही से उन्होंने पुस्पके बिलासब लिखी थी तो दूसरे कैंसर सी बिलासपूर अगला देखते हैं 36 गण में रिसब्तिर्ट की जानकारी का साहितिक स्रोत क्या है तो रिसब्तिर्ट में हमने वैदिक काल वाला जब हम 36 गण की तिहास पढ़ रहे थे तो उसमें महा भारत में हम पढ़े प्रगनों के अधिकारियों के और दूसरी तरफ उसके पत के क्या कारे उसको मैचिंग करना है तो अगर मैं देखूं तो इसमें सबसे पहले हम कमा विजदार देखते हैं तो कमा विजदार जो है परगने का सबसे प्रमुक अधिकारी कमा विजदार होता है तो A का 2 होना च question number 4 का answer है B यहाँ पर मिला लेना ज्यादा बेटर होगे क्योंकि none of this भी एक option में है तो आप मिला के जरूर देख लिजेगा अगला देखते हैं निम्नमे कौन 1923 में गठी स्वराज पार्टी से संबंदित नहीं है यानि इनमे से कौन से वेक्ति स्वराज पार्टी से संबंदित नहीं है option है एराग्विंद्रो थे पंडित्रविशंकर्शू पंडिस सुंदरलाल सर्मा सेट गोविंदास ठाकुर छेतिलाल तो बाकी पंडिस सुंदरलाल सर्मा अगला देखते है जुलाई 1937 में मत्य प्रांत में गठीत प्रथम कॉंग्रेस मंत्री मंडल में 36 गड़ के पंडित रवी संकर सुकला को नेमली कित में से कौन से विभाग दिया गया था तो पंडित रवी संकर सुकला को पहले मंत्री मंडल में यानि खरे मंत्री मंदल में सिक्षा मंत्री का पद मिला तो जिसके बाद उन्होंने सिक्षा मंदिर योजना या जिसको विद्या मंदिर योजना के नाम से भी जाना जाते है वो चालू की थी तो इनका पद था सिक्षा मंत्री का तो छटवे का एंसर है B, सिक्षा मंत्री अगले हैं उनकी गिरबतारी के विरोध में 16 अप्रेल के हरताल हुई, देखिए सबसे पहले तो हमको ये समिलना पड़ेगा, 1930 का समय दिये, यानि ये सवीनिया वग्या अंदोलन के समय का question है, तो 36 गण में 6 से 13 अप्रेल को 1930 अक्मूर सुरा सप्ता बनाए गया था, कोई भी बात नहीं थी, जो भी पंडित रवी संकर सुकले ने 15 अप्रेल को जो रैपूर का सम्मिलन हुआ था, वहाँ पर जो है, नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा था, यानि दूसरा प्मान जो दिया और बिल्कुल गलत दिया है, तीसरा देखता हुए उनकी गिरबतारी के उरोद में 16 अप्रेल को कोई भी हरताल नहीं हुई थी, तो इसके अंसर है, साथवे का E यानि केवल 1, यानि पहला पांट सहीं है, अगला देखते हैं, निम्न कथन से सहीं उत्तर चुने, ठीक है, तो ये जो है, पिछले बार स्टेट सर्विस का ही कोस्चन है, पहला लि का हाई कोट पहुन पर तिरंगा फेराय था, तो ये ठाकुल प्यारेलाल के पूत्र थे, जो और की नापपूर में जाका हाई कोट में तरंगा फेराय था, फिर उनको गिरप्तार कर लिया गया था, ये भी सहीं है, तिसरा है बिलासपूर ने, बिलासपूर ने लिखया में थी ठीक है भली कॉंग्रेस जन्द के द्वारा वहाँ पर जुलूस निकाला गया था लेकिन विद्ध्यात्यों द्वारा नहीं था नौकर्स को तो इसका एंसर है हाटवे का एक और दो यानि भी अगला देखते हैं निम्नमे से सही उत्तर दे ये भी पिछले बार के स्टेट सर उसका कोशन है कई लोगों को मुस्कान पॉप्लिकेशन की बुक से पढ़कर ये डाउट हो गया था कि जो मैंने डेट बताई है वो गलत बताई है तो ये कोशन ही आया होगा आप इससे डेट म किया था दूसरा इस मंत्री मंदल ने विद्या मंदिर योजना प्रारम की थी देखें विद्या मंदिर जो योजना प्रारम की गई थी वो पंडित रवी संकर सुकले जब सिख्छा मंत्री थे तब की गई थी इस समय जब वो मुख्य मंत्री थे तब नहीं की गई थी तो देखते हैं 8 नॉंबर 1949 को मंत्री मंडल ने त्याग पत्र दिया था तो 8 नॉंबर 1949 को ही मंत्री मंडल ने त्याग पत्र दिया था यानि इसका जो point है point number जो इसका answer होगा 1 और 3 यानि D, 90 का answer है D 1 और 3 अगला देखते हैं सूची मिलाने है व्यक्ति का सत्याग्राव और नेता की जो है उनमे सूची मिलाने हमको तो रैपूर का जो है रैपूर से हमारे पंडितरवी संकर सुखलब बिलासपूर से राम गोपल तिवारी ही है धमतरी सो छोटेला स्रिवास्तोईया और दुर्ग से घंसयाम सिंग गुपती है यानि दसवे का एंसर है सभी ए यानि सभी जो सामने सामने के मैच है तो दसवे का एंसर है ये अगला देखते है 1942 में 36 गण में हुए रैपूर्स एडियंत केस में पुलिस ने किसे भरी रिवॉल्वर के साथ गिरबतार किया था तो रैपूर्स एडियंत केस में सीवनंदन जो थे उनकी मुक्बीरी के चलते जो है परसराम सोनी को गिरबतार किया गया तो जो कि बिलासपूर के सास्किया हाई स्कूल में जो जंडा फिराने का प्रमुक कारे किया था वो था गांति कुमार भार्ती ने तो बारा कैंसर है गांति कुमार भार्ती अगला देखते हैं हरीजन उद्धार एटू गांदी जी ने 36 गड़ का दौरा कब किया था तो 22, 26, 29, 1933 यानि 9, 1933 में किया था तो तेरा कैंसर है B, 9, 1933 अगला देखते हैं 1940 में रैपूर के कॉंग्रेस भार्त गांद किस ने किया था ये भी पेपर में आये हुआ कोस्टन है कई लोगों के डाउट था कि 1949 में कॉंग्रेस भार्त गांद किया था वो गलत है जो पेपर में ये एक कॉस्टन आयो और मैंने भी 1940 डेट बताई थी बुक के साब से राम कुमार बिहार के बुक के साब से और ये कॉस्टन से पूछा गया है तो देख ली जो 1940 में रैपूर कॉंग्रेस भार्त को गाटन किस ने किया था वल्ला भाई पटेल ने 14 का एंसर भी अगला देखते हैं 36 गर में सवीना वग्या अंदोलन के दोरान मानर सेना का गठन किस ने किया था तो देखे इसमें आप्शन में यती अतनलार और वासुदेव देवरस भी दिया और इसने रैपूर ब्लासपुर कुछ भी नहीं पूछा है और सिर्फ सवीनावग्य अंदोलन लिखके दिया तो मैंने बताया था अगर सवीनावग्य अंदोलन ही दिया तो हम प्रथम सवीनावग्य अंदोलन मानेंगे तो उस समय वासुदेव देवरस ने वहाँ पे गठन किया था बाकी जो यतियतनलाग जो थे वो सेकंड सभीने जब सेकंड चरंड चालूब था तब रैपूर में किये थे तो इसका एंसर है पंद्रा कडी वासुदेव देवराज अगला देखते हैं जांजगीर सहर के जन्मत आता है जांजगीर सहर तब को पता है जाजल देव प्रथम ने जांजगीर सहर की स्थापना की थी तो सोला का एंसर है जाजल देव प्रथम अगला देखते हम 1938 में खेरागण में कौन से दल का गठन किया गया देखे ये भी पेपर में आया है वो कोश्चन हम बहुत से लोगों ने कमेंट भी किया था कि मुस्कान पॉब्लिकेशन में ये डेट गलत दी हुई है या जगा भी रैपूर दी गई है तो देख लीजे कोश्चन ही आया हुआ है 1938 में खेरागण में कौन से दल का गठन किया गया था वो ता सेवा दल जो मैंने बताया था पदुमललकुनलल बक्सिवाला तो 17 कैंसर एड़ी सेवा दल अगला देखते हैं सवीनया वग्या अंदोलन के संबन में चच्चाण में निमन घटना में से सत्य घटना बताईए यानी चच्चाण में कौन से घटना हुई थी? सवीनया वग्या अंदोलन के दोराण पहली है इस अंदोलन के दोराण गांदी जी ने चच्च्च की आतरा की देखे जब मैंने बताया था यहाँ पर पहला चरण दूती चरण कुछ नहीं लिखा है तो हम पहला चरण मान के चर रहे हैं तो सवीना वग्या अंदोलन के दुरान गांदी जी ने कोई भी 36 गड़ की आत्र नहीं की थी 1933 में की थी जब दूती चरण चाहता था दूसरा अने के स्थान में जंगल सत्यागर हुए तो सवीना वग्या अंदोलन के दुरान मैंने बताया था हर इस्थान में रुद्री हो या गटा सिली हर जगा जंगल सत्यागर हुआ था वो हमने पढ़ा नहीं है लेकिन आने वाले वीडियो में पढ़ेंगे लेकिन जंगल सत्या अगरा जरूर हुआ था सवीना वग्या अंदोलन के दुरान यानि दूसरा पंट जो है बिलकुल सही है तो इसका एंसर है सत्या घटना जो है बी है अठरा का बी अगला देखते हैं इसमें सूची मिलाना है हमको तो इसमें सूची में देखे हिंद केसरी का प्रकासन लिखा है तो हिंद केसरी का प्रकासन 1908 में हुआ था ठीक है माधोराव सप्रे ही थे इंद केशरी में फिर है राजनान गवाँ में सरस्वती पुस्त काली के स्थाबना 1909 में हुई थी चतिस गर्मित्र का प्रकासन जो हुआ था 1900 में हुआ था माधोराव सप्रे और 33 प्रांती जीला कॉंग्रेस सम्मेलन 1907 में हुआ था तो इसको मिला लिजेगा तो 19 का एंसर है अगला देखते है निम्नमे से सही है तो होपाल पटनम का विद्रो कोरा मांजी गलत है लिंगाग अब करेंट के कोस्चन है युनेस्को के नए सरविच्छन कंसार ताज महल विष्व विरासत इस्तल की सूची में विष्व के सरस्रेश्ट इस्तल में कितने स्थान पर है यानि हाल ही में युनेस्को ने एक सूची जारी की है जिसमें विष्व विरासत इस्तल जो युने और दूसरे नंबर में है ताज महल तो विस्व विरासा सूची में ताज महल पूरे विस्व में सर्स्रेश रिस्थल में दूसरे नंबर पर है तो 21 का एंसर है वी सेकंड अगला देखते हैं 2015 का दादा साफ फाल के पुरुसकर दिया गया था 2015 में देखे अभी हाली में ससी कपूर की मिन्तिय हुई है तो 2015 का दादा साफ फाल के पुरुसकर जो है ससी कपूर को ही दिया गया था यह इंपोर्टेंट है याद रखेगा अभी हाली में उनकी मिन्तिय ह तो 22 के अंसर है C, ससी कपूर, अगला देखते हैं, 2018 का फीफा विश्व कप का आयोजन होगा, 2018 का फीफा विश्व कप जो है, उसका आयोजन रूस में किया जाएगा, तो 23 के अंसर है A, रूस, अगला देखते हैं, यह बहुत इंपोर्टेंट कोस्चन अपने पेपर के साब से, 4 दिसंबर 2017 से, यहाँ पे कोस्चन भी बहुत इंपोर्टेंट है, कोस्चन में जो लिखा है, उसको भी जरूर देखेगा, 4 दिसंबर 2017 से, मोख्य मंतरी रमन सिंग द्वारत 10 दिवस्ती, 10 दिनों की तेंदू पत्ता बोनस उस्सव का उधगाटन किस जिले से किया गया है, तो दस दिवस्ती याद रखे, 10 दिन का है, 4 दिसंबर से चालू है, कहां से चालू किया गया है, बीजापूर जिले से किया गया है, तो 24 गैंसर है C, बीजापूर, अगला देखते हैं, चाबहार बंदरगा का संबंद किस देश से नहीं है, बहुत इंपोर्टेंट हाइले पाकिस्तान की योजना है, वैपारी योजना है, बंदर गाप जो बनाया गया है, तो ये पाकिस्तान से संबंदित नहीं है, तो इसका एंसर है 25 का D, अगला देखते हैं, 30 नौंबर 2017 को भारत के कितने रुपे के नोट को छपे हुए 100 साल हुए, यानि कौन सा नोट ऐसा है जो की आज से समदब 30 नौंबर से 100 साल पहले पहली बार छपा गया थे, यानि 1917 में, तो वो नोट है 1 रुपे का नोट, जिसको भी 100 साल कम्पलीट हो गये हैं, तो 26 का एंसर है 1 रुपे का, जो की इंगले अट में छपा था सबसे पहले, अगला देखते हैं, 15 वितायों का गठन किसके देखता में किया गया, बहुत important question है, तो इसका option है NK Singh, YV Reddy, AK Singh, GS Ahu Aliyah, none of these, तो इसका answer है A, NK Singh, बहुत important है ये, 27 का answer है A, अगला देखते हैं, 36 गड़के किस स्थान में तिसरा अंतराश्टी फिल्म महज़व का आयोजन हो रहा है, तो ये जो है रैकूर में ये तिसरा बार आयोजन किया जारा अंतराश्टी फिल्म महज़व का, तो इसका answer 28 का A, तो इसमें बहुत important बात याद रखने वाली चीज है, इसमें जो है विनोत कुमार सुकल, जो मारे आके साइट्यकार, उनकी जो बुक है, नौकर की कमी, जो पिच्चर बनी है, वो दि पुछना की गई है, किसको मुखे सुचना आयोगत बनाया जा रहा है, तो इसका answer है M.K.Rout, यानि इसका भी answer है A, 29 का A, यह भी बहुत, आ जी कहा है, तो इसको याद कर लीजेगा, आ सकता है पेपर में, अगला है, हाल ही में 2017 का गुड़ादूर सम्मान किसे दिया गया, यह दिया गया, रेणुका यादो को, जो कि महिला होकी खिलारी है, जो कि अभी ओलम्पिक जब हुआ था, तो वहाँ भी खेलने गई थी, शर्षिजगर का पति निधित्व भी किया था उन्होंने, तो यहाँ पर जो है A, रेणुका यादो, यह अपर टीस कोशन जो है, व इतने कोशन आपके बने, जरूर वीडियो के कमेंट में बताईएगा, बाकी जो हमारे वीडियो सीरीज चर रिए, उसका अगला पाथ हम कल के वीडियो में कवर करेंगे, तो उमीद करता हूँ कि आज का वीडियो जो आपको पसंद आओगा, अगर वीडियो अच्छा लग कीजे, चैनल को सब्सक्राइब कीजे, जादर जादर सेयर कीजे, फिलाल के स्टूडियो में सिर्फ इतना ही, जै भारत, जै चत्तिसगर्ड